हेलो बच्चों, welcome back to Premedico, myself doctor Anant Raj Maurya. बच्चों आज हम अपने इस वीडियो लेक्चर में आप लोग को biology N C E R T second unit nine biotechnology principle and process हम आप लोगों को कंप्लीट पूरी Biotechnology रिवाइज कराएंगे। तो इसमें दो चैप्टर हैं, biotechnology principle and process and biotechnology and its application, दोनों चैप्टर को हम लोग रिवाइज करेंगे। जैसे कि हम लोग अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप लोग को फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों सब्जेक्ट दस दिन के अंदर रिवाइज कराए जा रहे हैं। Physics revise complete revision complete हो चुका है, केमिस्ट्री भी दो चैप्टर बची हुई है, दो यूनिट, एंड बायोलॉजी भी सब कुछ पार्ट्स बचे हुए जो कल तक कंप्लीट हो जाएंगे। तो बायोलॉजी भी रिवीजन चल रहा है, वो भी कंप्लीट हो जाएगा, एग्जाम के पहले पहले आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा, जो कि आप लोग रिवीजन कर सकते हो। मैं आप लोग को उन्हीं उन्हीं पॉइंट्स को रिवाइज कराऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां से क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि आप लोगों ने साल भर बायोलॉजी एनसीईआरटी काफी पढ़ा हुआ है, बस आपको फाइनल माइन्यूट माइन्यूट टचअप देना है, जो चीज आप लोग भूल जाते हो, सिली सिली मिस्टेक्स हो जाती हैं। तो बच्चों हम लोग चलते हैं अपने चैप्टर फर्स्ट पर इस यूनिट के। इसमें साइंटिस्ट हैं ये हर्बर्ट बायर, जो साइंटिस्ट से संबंधित क्वेश्चन इस चैप्टर में पूछता रहता है। ये एनसीईआरटी में एनसीईआरटी में जो भी साइंटिस्ट है उनके बारे में नीट क्वेश्चन पूछ लेता है। हर्बर्ट कोहन एंड बायर दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने रिलेटेड थे Biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस से संबंधित। इन्होंने रिकॉम्बिनेंट डीएनए कंप्लीट फॉर्मेशन किया था भाई, किसके द्वारा, प्लाज्मिड के फॉर्मेशन के द्वारा। तो ये रिलेटेड है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से और प्लाज्मिड का इन्होंने फॉर्मेशन किया था ये। तो इससे रिलेटेड को इनसे यही क्वेश्चन पूछेगा। Chapter eleven biotechnology principle and process. तो बच्चों इसमें जो पहला पैराग्राफ है ये इस चैप्टर का, इसमें दिया हुआ है कि Biotechnology क्या होता है। Biotechnology के बारे में वो सारा प्रोसेस जो कि जैसे कि क्या, making curd, bread, wine, all microbe mediated process, सारा सारा माइक्रोब मीडिएटेड प्रोसेस ये क्या कहलाता है, Biotechnology का पार्ट हो जाता है। अदर चीजें इसमें क्या क्या इंक्लूड कर दी गई हैं, अब इन विट्रो फर्टिलाइजेशन भी Biotechnology में इंक्लूड कर दी गई है। Test tube baby program, in vitro fertilization, test tube baby program है। और क्या चीज, synthesizing of gene and using its, and क्या डीएनए वैक्सीन का फॉर्मेशन करना, जीन को डिफेक्टिव जीन को करेक्ट करना, ये सारा सारा पार्ट Biotechnology का पार्ट हो जाता है। इसमें जो एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, ये European Federation of Biotechnology E F B का फुल फॉर्म, इन्होंने Biotechnology का डेफिनेशन इन्होंने दिया हुआ था ये।
तो बच्चों हम लोग नेक्स्ट पेज पर चलते हैं जो कि कुछ इंपॉर्टेंट है। इस पेज पर लास्ट पॉइंट इसका इंपॉर्टेंट है कि Biotechnology. तो प्रिंसिपल ऑफ Biotechnology, इसमें दो चीजें हैं, टू कोर्स में टोटल दो टेक्निक यूज की गई है। सबसे पहली जेनेटिक इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा क्या करना, डी एन ए या जेनेटिक मटेरियल का केमिस्ट्री को चेंज कर देना। जब इनकी केमिस्ट्री को चेंज कर देंगे तो क्या हो जाएगा, इनका फिनोटाइप जिस भी यूनिट में डालेंगे इनके ऑर्गेनिज्म में उसका फिनोटाइप चेंज हो जाएगा। ओके, जैसे ये दिया हुआ है कि introduce the host organism and the change in the phenotype of host organism. तो यह जिस भी ऑर्गेनिज्म के अंदर इसको इंट्रोड्यूस कर देंगे उसका क्या हो जाएगा, फिनोटाइप चेंज हो जाएगा। एंड सेकंड क्या है, बायो प्रोसेस ऑफ इंजीनियरिंग। ठीक, बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग, इसमें क्या किया जाता है कि स्टेराइल कंडीशन मेंटेन करके रखा जाता है जिससे कंटामिनेशन फ्री। अब उसमें जिससे कि क्या होगा, जब स्टेराइल कंडीशन रहेगी माइक्रो कंटामिनेशन फ्री रहेगा तो पर्टिकुलर हमारा ही जो ऑर्गेनिज्म हम ग्रो करना चाहेंगे वही केवल ग्रो करेगा, दूसरा कोई भी नहीं ग्रो करेगा। और हम डिजायर्ड माइक्रोब यूकैरियोटिक सेल को ग्रो करा करके अपना वैक्सीन एंजाइम ऑब्टेन कर सकते हैं। ये ये सेकंड प्रोसेस है। सबसे पहले क्या होता है कि उसका जीन चेंज कर दो, उसकी केमिस्ट्री चेंज कर दो डी एन ए आर एन ए की, उसका जिस होस्ट में डाला होस्ट को अपने बायो फर्मेंटर या रिएक्टर्स में उसको स्टेराइल कंडीशन मेंटेन करके उसको ग्रो कर लार्ज स्केल पर ग्रो करा करके वो अपना एंजाइम वैक्सीन एंटीबायोटिक ऑब्टेन किया जाता है। ये मेन प्रोसेस इनका यही है। अब नेक्स्ट पैराग्राफ पर इनका ये दिया हुआ है कि रिकॉम्बिनेंट डी एन ए फॉर्मेशन करना, technique of the genetic engineering which include recreation the recombinant D N A. Means genetic engineering वो टेक्निक है जिसके द्वारा रिकॉम्बिनेंट डी एन ए फॉर्मेशन कर लेना या जीन क्लोन करना या जीन को ट्रांसफर किया जाता है जेनेटिक इंजीनियरिंग में, ये चीजें होती हैं। और क्या होगा कि limitation overcome this limitation allow us isolate and introduce only one or set of desirable gene. इसमें क्या किया जाता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में कि केवल डिजायर्ड जीन्स को आइसोलेट करने के बाद पर्टिकुलर माइक्रोब में इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है, टारगेट ऑर्गेनिज्म में इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। और ये डी एन ए जहां बाइंड अप करता है, ये डी एन ए हमेशा हर हर प्लेस पर तो बाइंड अप करेगा नहीं, ये डी एन ए जहां पर भी बाइंड अप करेगा उसको क्या बोलते हैं, ये ओरी। बाइंड अप करने के बाद जहां से रिप्लिकेशन शुरू हो जाएगा उसी को बोलते हैं ओरी। डी एन ए तब तक हमारा रिप्लिकेशन नहीं शुरू होगा जब तक हम उसको अपने ओरी साइड से क्या नहीं करेंगे, इंक्लूड या इंट्रोड्यूस नहीं कर दे, बाइंड अप नहीं करवा देंगे। तो इस पूरे पैराग्राफ में, सेकंड पैराग्राफ में केवल एक ही चीज को डिफाइन किया गया है, ओरी के बारे में डिफाइन किया गया है। ओरी के बारे में कि ओरी क्या होता है, वो पॉइंट होता है जहां से कोई भी डीएनए फॉरेन डीएनए को ला करके ज्वाइन कर देंगे तभी वो रिप्लिकेशन करेगा, नहीं तो नहीं करेगा।
उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ में ये हर्बर्ट कोहन एंड बायर ने क्या किया था इसके बारे में बताया हुआ है। इन्होंने क्या किया था कि प्लाज्मिड, किसका प्लाज्मिड लिया था, ये इंपॉर्टेंट है, साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का प्लाज्मिड लिया था। साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का प्लाज्मिड को लेकर के इस पर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन या पर्टिकुलर कोई जीन, जो जीन आप चॉइस मारा होगा उसको इसके प्लाज्मिड से ज्वाइन करवा दिया गया। ये कब करवाया था? स्टेनले कोहर एंड बायर ने उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम के प्लाज्मिड से क्या किया, ला करके फॉरेन डी एन ए को लिंक कर दिया, इन्होंने लिंक कर दिया। ये कैसे पॉसिबल हुआ? फॉरेन डी एन ए को पहले कट किया गया, कट किससे किया? RestrictionEndonucleas से कट किया गया था। ये कट करने के बाद उसके बाद इसके प्लाज्मिड से जोड़ा गया। जोड़ा किससे जाता है? ये डी एन ए लाइगेज जो एंजाइम होता है उस डी एन ए लाइगेज से जोड़ दिया जाता है। तो मॉलिक्यूलर सीजर या RestrictionEndonucleas से ये कट किया गया। सबसे पहले कट पीस डी एन ए को किससे जोड़ा गया, लिंक किया गया, इस प्लाज्मिड डी एन ए से लिंक कर दिया गया। अब लिंक करने के बाद, लिंक करना पॉसिबल क्यों हुआ? ये एंजाइम डी एन ए लाइगेज की डिस्कवरी की वजह से ये पॉसिबल हुआ कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को इससे जोड़ दिया गया। ये दिया है linking of antibiotic resistant gene with plasmid vector become possible with the enzyme D N A ligase की डिस्कवरी की वजह से हो पाया। और जोड़ा किससे गया था इस प्लाज्मिड को? सामना जो जो, जो टाइफी बैक्टीरिया था उसके प्लाज्मिड से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन ला करके ज्वाइन किया गया। अब इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन जो था ये इसे प्लाज्मिड हमारा तैयार हुआ। अब इस प्लाज्मिड को किसी न किसी वेक्टर के अंदर इंट्रोड्यूस करना है, तो उस वेक्टर को क्या किया गया, तो एस्केरिकिया कोलाई के अंदर उसको इंट्रोड्यूस कर दिया गया। क्यों? क्योंकि एस्केरिकिया कोलाई जो बैक्टीरिया था ये साल्मोनेला टाइफी से एकदम बहुत क्लोजली रिलेटेड था, इस वजह से एस्केरिकिया कोलाई के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया। तो बच्चों इस पहले दो पेज पर कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं, केवल इतना से इंपॉर्टेंट है कि साल्मोनेला टाइफीम्यूरियम के प्लाज्मिड से antibiotic resistant gene Herbert Cohen and Bayer ने उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में इंट्रोड्यूस किया। और वो कैसे पॉसिबल है, का पॉसिबल हुआ? मॉलिक्यूलर सीजर, RestrictionEndonucleas की डिस्कवरी और डी एन ए लाइगेज की डिस्कवरी की वजह से पॉसिबल हो पाया। उसके बाद उस प्लाज्मिड को ला करके एस्केरिकिया कोलाई में ट्रांसफर किया जाएगा। This D N A transfer into Escherichia coli में ट्रांसफर किया गया। उसे क्या हुआ कि क्लोजली, क्यों Escherichia coli closely related to Salmonella typhi bacteria से रिलेटेड, इसलिए ट्रांसफ्यूज इसको ट्रांसफर किया गया था। अब ये बैक्टीरिया मल्टीपल कॉपी बना लेगा। तो ई कोलाई वाज क्या, cloning, called cloning of antibiotic resistant gene in E coli. तो ये ई कोलाई क्या करेगा, उस प्लाज्मिड डी एन ए को क्या करेगा, कई मल्टीपल कॉपी फॉर्मेशन कर लेगा।
तो टोटल कितने, टोटल थ्री बेसिक स्टेप्स होते हैं किसके लिए, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के लिए। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है कि डीएनए को, जिस डीएनए में डिजायरेबल जीन हो उसको आइडेंटिफाई करो, पहला रीजन ये, पहला पॉइंट है। सेकंड, अब उस आइडेंटिफाइड डीएनए को क्या करो कि होस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाएगा। ओके, अब होस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस हो गया, ट्रांसफर होने के बाद maintain of introduce D N A in the host में मेंटेन करके रखना और ट्रांसफर डीएनए नेक्स्ट प्रोजेनी में ट्रांसफर हो जाना। जब वो नेक्स्ट प्रोजेनी में ट्रांसफर हो जाएगा तो हमारा डीएनए क्या होगा, मल्टीप्लाई करना शुरू कर देगा। तो टोटल थ्री स्टेप। सबसे पहले क्या करो, डिजायरेबल जीन को आइडेंटिफाई करो। सेकंड स्टेप में क्या करो, उसको इंट्रोड्यूस कर दो होस्ट में। थर्ड स्टेप में उसको मेंटेन करके रखो कि वो नेक्स्ट जनरेशन में उसको ट्रांसफर कर दे। ये ये हमारे स्टेप्स हो जाते हैं इसके। उसके बाद tools of recombinant D N A technology के टोटल कितने टूल्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इसका, ये टूल्स कौन कौन से इसके टूल्स हैं ये। तो सबसे पहला टूल्स की बात करें तो इसमें क्या क्या है, RestrictionEndonucleas एंजाइम, जिससे हम क्या करेंगे, इसको कट करेंगे, डीएनए को कट करेंगे। सेकेंड पॉलीमरेज या पीसीआर के द्वारा उसको एम्पलीफाई करेंगे। थर्ड लाइगेज, तो पहला क्या हुआ, RestrictionEndonuclease, second P C R, third ligase. चौथा क्या हो जाएगा इसका, वेक्टर, जिस वेक्टर से उसको लाइगेट किया जाएगा। फर्स्ट फाइव फिफ्थ क्या हो जाएगा, होस्ट ऑर्गेनिज्म जिसमें वो इंट्रोड्यूस किया जाएगा, जिसमें मल्टीप्लाई करेगा होस्ट ऑर्गेनिज्म। टोटल पांच हो जाते हैं, five, RestrictionEndonuclease enzyme, P C R, ligase, vector and host organism, total five हो जाते हैं। तो RestrictionEndonucleas के एंजाइम बात करें तो इसमें उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में दो एंजाइम थे रिस्पॉन्सिबल, क्या थे ये, ई कोलाई में बैक्टीरियोफेज की ग्रोथ को रिस्ट्रिक्ट कर देते थे। ओके, तो जो रिस्ट्रिक्ट कर देते थे उसमें क्या था, एक उसमें मेथिल ग्रुप को ऐड करता था और सेकंड क्या करता था, डीएनए को कट कर देता था। इसी का नाम RestrictionEndonucleas पड़ा था ये। तो अब इसमें जो नेक्स्ट बनेगा, नेक्स्ट टॉपिक, जो जो नेक्स्ट पॉइंट इसका आ जाता है, जहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अभी तक का टॉपिक यही बनेगा यहाँ से। तो सबसे पहला RestrictionEndonucleas हिंड सेकेंड था, हिंड सेकेंड सबसे पहला RestrictionEndonucleas था जो कि डिस्कवर किया गया था ये। ओके, तो हिंड सेकेंड क्या करता, ऑलवेज का डीएनए मान के पर्टिकुलर पॉइंट पर ही कट करता था ये। इस पर्टिकुलर पॉइंट को स्पेसिफिक बेस ऑफ सीक्वेंस बोलते थे, सिक्स बेस पेयर को। इसी को क्या बोला जाता था, रिकॉग्निशन सीक्वेंस। बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस पॉइंट पर RestrictionEndonucleas कट करेगा उसको क्या बोलते हैं, उस रिकॉग्निशन पॉइंट को रिकॉग्निशन सीक्वेंस बोला जाता है ये। अब तक टोटल नंबर कितने हैं, टोटल जो एंजाइम है RestrictionEndonucleas टोटल दो नौ सौ RestrictionEndonucleas खोजे गए हैं। कितने से? दो सौ तीस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया से डिस्कवर किए जा चुके हैं। ये इंपॉर्टेंट है। टोटल नौ सौ रिस्ट्रिक्शन एंजाइम दो सौ तीस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया से ये डिस्कवर किए जा चुके हैं ये। उसके बाद नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बनता है कि इनके नेमिंग से क्वेश्चन बनता है, इनके नेमिंग से। तो इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो नेमिंग ऑफ एंजाइम से बनता है। नेमिंग ऑफ एंजाइम से जो पहला लेटर होता है वो किससे आता है? कम फ्रॉम जीनस से आता है। सेकंड लेटर सेकंड दो लेटर किससे आते हैं? स्पीसीज से आ जाते हैं। लाइक क्या, इको are आई जो है ये हमारा RestrictionEndonucleas, इसका जो लेटर है ये ई, ई फॉर किससे है? ई कोलाई। ई फॉर क्या है? इसके राइकिया से रिलेटेड है। ई फॉर क्या है? ये जीनस को बताएगा, जबकि सी ओ किसको बताएगा? ये स्पीसीज को बताएगा। आर किसको बताएगा? ये स्ट्रेन को बताएगा। ओके, जो रोमन अंक है ये ये ऑर्डर को बताता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर को बताएगा, ये इसका इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके नेमिंग से जो क्वेश्चन इसके आते हैं उनकी बातें हमने कर ली। नेक्स्ट पेज पर वही रोमन अंक के बारे में बताया हुआ कि ये ऑर्डर ऑफ स्ट्रेन से, मेनली ऑर्डर से इंडिकेट, ऑर्डर को इंडिकेट करता है कौन? रोमन नंबर, ये मैंने बता चुका हूँ। उसका restriction nuclease belonging to larger class, कौन सा क्लास बिलोंग करता है? ये न्यूक्लियस क्लास से बिलोंग करता है। वो भी कौन सा? एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस, दो क्लासेस इसके बिलोंग करते हैं। मेनली क्वेश्चन क्या पूछेगा कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम किसे बिलोंग करेगा? ये न्यूक्लियस क्लास से बिलोंग करता है। ये यही क्वेश्चन इसका पूछा जाएगा ये। ओके, और प्रत्येक रिस्ट्रिक्शन जो न्यूक्लियस होता है सबका प्रत्येक का रिकॉग्निशन सीक्वेंस सबका अलग अलग हो जाता है ये, ठीक है। उसके बाद इनका जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस होता है, रिकॉग्निशन सीक्वेंस क्या होता है कि ये हमेशा पॉइंट में क्या उल्टा सीधा एक समान होता है। जैसे कि इन्होंने एग्जांपल देके यहाँ पर समझाने की कोशिश की है कि उल्टा सीधा एक समान क्या बोलते हैं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस बोला जाता है। जी ए ए टी टी सी, ये नीट में कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि रिकॉग्निशन सीक्वेंस क्या होगा, जी ए ए टी टी सी, जहां पर RestrictionEndonucleas कट करता है वो जी ए टी टी सी हो जाएगा, इको are आई के लिए हो जाएगा। तो यहाँ से जी और ए के बीच कट किया, इधर जे ए जी और ए के बीच कट किया, फाइनली ला करके उस सीक्वेंस को ऐड कर दिया जाएगा। ये इनके डायग्राम से यहाँ पर ये रिलेटेड हो जाएगा। उसका नेक्स्ट इस पेज पर, बाकी इस पेज पर कुछ भी नहीं है, जैसे बताया कि मलयालम के बारे में बताया हुआ है। नेक्स्ट पेज पर जी ए टी टी सी बताया हुआ है, बाकी कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें, क्योंकि ये आप लोग पढ़ चुके हो। इसमें कहानी के सिवाय कुछ भी नहीं और ये कुछ भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर इस पे तो कुछ भी नहीं, सारी चीजें आपको आती। इसमें कुल इतने इन्होंने एक्सपेरिमेंट करके केवल इसने बताने की कोशिश की है कि डीएनए को कट करेंगे, कट करके वेक्टर से जोड़ेंगे, जोड़ करके वेक्टर को उसको नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर इस पेज पर मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बनेगा इस पेज से इसका क्वेश्चन बनता है। इसमें क्या है कि ये separation and isolation of D N A, D N A को कट किया जाएगा, उसको सेपरेट कैसे किया जाएगा। तो कटिंग ऑफ डीएनए बाय किसके द्वारा, RestrictionEndonucleas द्वारा कट करते हैं। इससे क्या होगा कि डीएनए का क्या हो जाएगा, फ्रेगमेंट ढेर सारे बन जाएंगे। इनको कट डीएनए को जिस टेक्निक से सेपरेट किया जाता है वो टेक्निक का नाम क्या है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। तो कट डीएनए को सेपरेट कैसे किया जाता है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक से ये सेपरेट किया जाएगा। क्यों कि डीएनए क्या है, ये निगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल होता है ये, इसलिए किधर मूव करेगा ये, एनोड जो पॉजिटिव होता है उधर एनोड की ओर, it move toward anode की ओर मूव करता है अंडर इलेक्ट्रिक फील्ड कंडीशन में ये। और कौन सा मैट्रिक्स, ये मीडियम जो मैट्रिक्स ग्रोथ जेल का मैट्रिक्स मीडियम होता है उसमें ये मूव करता है ये। तो now is commonly matrix हम लोग जो मैट्रिक्स यूज करते हैं वो कौन सा होता है, now days जो मैट्रिक्स होता है वो एग्रोज जेल का मैट्रिक्स होता है, ये इंपॉर्टेंट है ये, और सीवेज से निकाला जाता है। तो डीएनए फ्रेगमेंट जो होता है वो अपने साइज के अनुसार वो मूव कर जाता है। ये इस साइज के अनुसार मूव करने को क्या बोलते हैं, ये सेविंग इफेक्ट बोला जाता है। साइज के अनुसार मूव करने को सेविंग इफेक्ट बोला जाता है इसको जो है। तो जो एग्रोज जेल होता है ये ये सेविंग इफेक्ट कौन प्रोवाइड करवाता है, ये एग्रोज जेल प्रोवाइड करवा देता है। एग्रोज जेल इसको मूव इसको प्रोवाइड करवा देगा। उसके बाद स्मॉलर the fragment बहुत इंपॉर्टेंट है, स्मॉलर फ्रेगमेंट किधर मूव करेगा, फार्दर मूव करता है। जितना छोटा सेगमेंट होगा उतना ज्यादा दूर ये मूव कर जाएगा। Smaller the fragment farther its movement. Okay, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि छोटा सा सेगमेंट ज्यादा ज्यादा दूर मूव करता हुआ जाता है। जैसे कि आप लोग इस डायग्राम में देख सकते हो, इस डायग्राम में क्या दिया हुआ है, smaller the fragment farther its movement हो जाता है। ये यहाँ पर लार्जेस्ट फ्रेगमेंट है, छोटे फ्रेगमेंट है, तो ये क्या है, छोटा फ्रेगमेंट आप देख सकते हो कितना दूर ये मूव करके गया है। ये क्वेश्चन नीट में आ चुका है ये। उसके बाद क्या आता है कि separated D N A fragment can visualise only, तो नॉर्मल डीएनए विजुलाइज नहीं हो सकता है, किसके द्वारा विजुलाइज होगा, वो स्टेन करने के बाद, कौन सा स्टेनिंग मटेरियल, इथीडियम ब्रोमाइड को स्टेन करेंगे, उसके बाद यूवी रेडिएशन से एक्सपोज करके देख सकते हैं। ये बिना यूवी रेडिएशन के एक्सपोज के हम लोग नहीं देख सकते और बिना स्टेनिंग के नहीं देखा जा सकता। स्टेन करने के बाद उसको क्या करेंगे, उसको यूवी रेडिएशन में ही देखा जा सकता है। ओके, ये इंपॉर्टेंट है, विजिबल लाइट में नहीं देखा जा सकता, बिना स्टेनिंग के नहीं देखा जा सकता है, वो केवल इथिडियम ब्रोमाइड से स्टेन करो और एक्सपोजर ऑफ यूवी लाइट से देखा जा सकता है ये।
उसके बाद इस पेज पर और कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। और दिखेगा कैसे, ये ये दिखता है ये ब्राइट ये ऑरेंज बैंड के जैसा दिखता है, ये इंपॉर्टेंट है इसका। ये देखो ब्राइट ऑरेंज जैसी पट्टी में ये दिख रहा है, इन्होंने इस चीज को यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। ये ये दिया है सी ब्राइट ऑरेंज कलर की ये बैंड के रूप में ये दिखता है, ये इंपॉर्टेंट यहाँ पर इनका है। डीएनए कैसा दिखेगा, ये ब्राइट ऑरेंज कलर का इसमें ये दिखता है। ओके बच्चों, नेक्स्ट क्लोनिंग वेक्टर। वेक्टर के बारे में ये छोटी छोटी चीजें इन्होंने बताई हुई है वेक्टर के बारे में कि कि नॉर्मली किसी भी सेल में प्लाज्मिड एक या दो प्लाज्मिड होते हैं, लेकिन प्लाज्मिड बैक्टीरियोफेज का नंबर क्या होता है, बहुत हाई नंबर हो जाता है ये। तो कह रहा है कि बैक्टीरियोफेज जो है तो high number of per cell हो जाता है ये, कभी कभी ये पंद्रह से सौ कॉपी पर सेल तक हो सकती हैं ये। तो हमें जितनी कॉपी चाहिए किसी भी चीज को डीएनए को, उतना ज्यादा वाला वेक्टर हम यूज कर लेंगे और उतनी कॉपी हमारी बन जाएगी। अगर हाई कॉपी नंबर चाहिए तो बैक्टीरियोफेज से हम लिंकअप कर देंगे, और कम कॉपी नंबर चाहिए तो प्लाज्मिड से लिंकअप कर देंगे। तो जितना ज्यादा कॉपी चाहिए उसी अनुसार हम उसको लिंकअप कर देंगे, ठीक है। तो ये बताना चाह रहे हैं यहाँ पर कि even higher if we able to link alien piece of D N A with bacteriophage और plasmid D N A, we can multiply its number equal to the copy number of plasmid या बैक्टीरियोफेज। तो जितना ज्यादा इनका कॉपी नंबर होगा उतना चीजें हमको मिल जाएंगे। ओके, नेक्स्ट अगर हम नेक्स्ट पेज की बात करते हैं तो अगले इंपॉर्टेंट पेज है कि इसमें जो साइट होता है ये ओरी साइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारा क्वेश्चन अभी तक का जो नीट का आया हुआ है वो इसी पेज से सबसे ज्यादा क्वेश्चन नीट में आया हुआ है। इसमें क्या है, ओरी ओरी साइट की बात करते हैं तो ओरी बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां से ओरिजिन मीन्स जहां से रिप्लिकेशन ओरिजिनेट होगा उस साइट को ओरी बोला जाता है। ये उस साइट को क्या बोलते हैं हम लोग, उस साइट को ओरी बोल देते हैं। ये मीन्स टारगेट डीएनए जहां से अटैच होगा वहां से मल्टीप्लाई करना शुरू करेगा, ओरी होता है। और ये क्या इंपॉर्टेंट करता है, ये काम क्या होता है ओरी का, बहुत इंपॉर्टेंट है। It is responsible for controlling the copy number of linked D N A. तो ओरी से जैसे हम उसको लिंकअप करेंगे, जितना ओरी से होगा उतना ज्यादा हम लिंकअप डीएनए हमें मिल जाएंगे। We want to require many copy number of target D N A should be clone vector whose origin support high copy number. तो जितनी ज्यादा ओरी हो जाएगी उतनी ज्यादा कॉपी नंबर हमें डीएनए लिंकअप का मिल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है सिलेक्टेबल मार्कर। तो याद रखिए, ये पॉइंट याद रखिएगा कि इसका ये controlling copy number of linked D N A के कॉपी नंबर को कंट्रोल कौन करता है, ये ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन कंट्रोल करेगा।
उसका सिलेक्टेबल मार्कर पर आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, सिलेक्टेबल मार्कर से ही क्वेश्चन आया हुआ, और से भी क्वेश्चन नहीं आया हुआ। जो क्वेश्चन आया वो सिलेक्टेबल मार्कर से आया हुआ, दो साल लगातार क्वेश्चन आ चुका है इस बारे में सिलेक्टेबल मार्कर। तो सिलेक्टेबल मार्कर वो पॉइंट होता है जो हमें डिफ्रेंशिएट करे कि ये हमारा बैक्टीरिया है, ये हमारा बैक्टीरिया नहीं है, हमारे bacteria plus other foreign bacteria में डिफ्रेंशिएट कर दे, ऐसा पॉइंट को कोई भी पॉइंट हो सकता है, उसको सिलेक्टेबल मार्कर बोला जाएगा। जैसे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन अगर हम अपने बैक्टीरिया में इंट्रोड्यूस कर दे तो हमारा बैक्टीरिया एंटीबायोटिक पर ग्रो करेगा, अदर बैक्टीरिया नहीं ग्रो करेगा। तो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन का पाया जाना सिलेक्टेबल मार्कर हो जाएगा। अगर पहले से किसी बैक्टीरिया में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन है, हमने उस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन को हटा करके अपना समथिंग डाल दिया, तब हमारा बैक्टीरिया केवल क्या करेगा, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन पर नहीं ग्रो करेगा, अदर बैक्टीरिया ग्रो करेगा। तो यहाँ पर loss of antibiotic resistant gene क्या है, सिलेक्टेबल मार्कर है। तो ये कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी जो क्या कर रिकॉग्नाइज करे सिलेक्टेबल मार्कर पर कि ये हमारा बैक्टीरिया है ये नहीं है, वो रिकॉग्नाइज कर दे, उसको सिलेक्टेबल मार्कर बोल दिया जाएगा। तो ये सिलेक्टेबल मार्कर की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सिलेक्टेबल मार्कर क्या होता है, हेल्प इन आइडेंटिफाइंग, ये लाइन आई थी, identifying and eliminating non transformant को ये एलिमिनेट कर दे, आइडेंटिफाई कर एलिमिनेट कर दे, एंड सिलेक्टिवली क्या परमिट करे, ग्रोथ ऑफ ट्रांसफॉर्मेंट या हमारे बैक्टीरिया ग्रोथ को प्रमोट करे, क्या करता है, सिलेक्टेबल मार्कर हो जाता है। ओके, तो इसमें क्या है कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन जैसे एम्पिसिलिन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन या chloramphenicol resistant antibiotic resistant gene, कोई भी एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन अगर हम किसी बैक्टीरिया के अंतर्गत इंट्रोड्यूस कर देंगे तो वो उस बैक्टीरिया में इसके प्रति रेजिस्टेंट आने की प्रॉपर्टी सिलेक्टेबल मार्कर हो जाएगी। नॉर्मली कोई भी इकोलाई बैक्टीरिया के पास कोई भी antibiotic antibiotic resistant gene carry नहीं करता है ये। ओके, बट हमने एक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन इंट्रोड्यूस कर देंगे तो हमारा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन इंट्रोड्यूस करना इकोलाई बैक्टीरिया के लिए सिलेक्टेबल मार्कर हो जाता है ये। नेक्स्ट टॉपिक पर दिया है क्लोनिंग साइट। क्लोनिंग साइट इसमें दिया कि वेक्टर नीड है very few और preferably single recognition site. Correct, किसी भी नॉर्मल बैक्टीरिया में केवल सिंगल रिकॉग्निशन साइट या कुछ ही रिकॉग्निशन साइट प्रीफर करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉमनली यूज्ड RestrictionEndonucleas के लिए सिंगल रिकॉग्निशन साइट यूज करते हैं, लेकिन अगर एक से ज्यादा रिकॉग्निशन साइट हो जाएंगी उस वेक्टर के अंदर तो क्या करेगा, सेवरल फ्रेगमेंट कर देगा, उस वेक्टर का कई फ्रेगमेंट कर देगा, रिकॉग्निशन साइट की वजह से कई फ्रेगमेंट कर देगा और कॉम्प्लिकेट कर देगा, जीन क्लोनिंग को कॉम्प्लिकेट कर देता है ये। इसलिए हम नॉर्मली क्या चूज करते हैं, सिंगल रिकॉग्निशन साइट युक्त हम लोग चूज करते हैं किसी भी बैक्टीरिया के लिए।
तो इसमें जैसे कि हमारे पास क्या है कि दो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन, ये कौन सा वेक्टर है, vector P B R three two two, एक में एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन है, दूसरे में टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है। ओके, अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन पर इसको हटा करके यहाँ से कोई अपना जीन इंट्रोड्यूस कर दिया हमने टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन के बैम एच वन साइट पर। तो यहाँ पर बैम एच वन साइट पर जब हम अपना जीन को इंट्रोड्यूस करते हैं तो टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पर टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन का लॉस हो जाना क्या है, ये सेलेक्टेबल मार्कर हो जाएगा। नॉर्मल ये बैक्टीरिया एम्पीसिलिन और टेट्रासाइक्लिन दोनों पर ग्रो करेगी, लेकिन जैसे हमने इसको लॉस किया, इंसर्ट किया अपना जीन, तो ये क्या करेगी, ओनली एम्पीसिलिन पर ग्रो करेगी, टेट्रासाइक्लिन पर नहीं ग्रो करेगी। ऐसी कंडीशन जब किसी जीन के इंट्रोड्यूस करने से कोई चीज लॉस हो जाएगा, इनएक्टिवेट हो जाएगा, इसको क्या बोलते हैं, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन बोला जाता है। तो यहाँ पर टेट्रासाइक्लिन जीन क्या है, इंसर्शन इनएक्टिवेशन की वजह से लॉस हो चुका है, ये ये कहने मतलब है। ओके, अब इसी चीज को ये पैराग्राफ में इन्होंने क्या किया है, ये डिफाइन किया हुआ, इसी चीज को बताया हुआ है कि दो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन थी, टेट्रासाइक्लिन और कौन सी, एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन थी। टेट्रासाइक्लिन बैम एच वन साइट पर थी, जब इंट्रोड्यूस किया तो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन लॉस हो गया। तो ये नॉन ट्रांसफॉर्मेंट जो था ये दो के दोनों पर ग्रो करता था, लेकिन जो हमारा ट्रांसफॉर्मेंट है ये क्या करेगा, ये टेट्रासाइक्लिन मीडियम में ग्रो नहीं कर पाएगा, ओनली एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम में ही ये ग्रो कर पाएगा बस केवल। ओके, तो ट्रांसफॉर्मेंट केवल ग्रो करेगा एम्पीसिलिन पर, टेट्रासाइक्लिन पर डेथ हो जाएगी। जबकि नॉन ट्रांसफॉर्मेंट मींस जिसके पास जीन हमने नहीं डाला उसको नॉन ट्रांसफॉर्मेंट बोला गया, ये दोनों पर ग्रो करेगी ये। ओके, तो ट्रांसफॉर्मेंट टेट्रासाइक्लिन पर ग्रो नहीं कर पाएगी, केवल एम्पीसिलिन पर ग्रो करेगी। तो recombinant will grow in ampicillin containing medium but not go on tetracycline containing medium, बस यही चीज दी हुई है। लास्ट क्यों हुई, ये इंसर्शनल इनएक्टिवेशन की वजह से ये लास्ट हुई थी है। तो बच्चों हम लोगों ने पढ़ लिया इंसर्शनल इनएक्टिवेशन के बारे में, मींस किसी जीन के इंसर्ट करने से किसी जीन का लॉस होना क्या कहलाता है, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो जाता है। इसीलिए एक ये रूल निकाला गया कि जैसे कोई अगर हमने अपना बैक्टीरिया बनाया, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन उसमें हमने इंट्रोड्यूस किया, तो उससे क्या होता है कि उससे दो से तीन से चार दिन उसको बैक्टीरिया ग्रो करेगा, फिर उसको एंटीबायोटिक सेंसिटिविटी लगाएंगे, उसके बाद पता चलेगा कि हमारा ये ट्रांसफॉर्मेंट बैक्टीरिया है कि नॉन ट्रांसफॉर्मेंट बैक्टीरिया है ये। तो इसके लिए उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नियम निकाला जाए जिससे क्या हो कि हम केवल पेट्री डिश से बैक्टीरिया को देखकर बता दें कि हमारा बैक्टीरिया है या बाहर का बैक्टीरिया है। इसलिए उन्होंने क्या किया कि बैक्टीरिया के अंतर्गत एक एंजाइम था बीटा गैलेक्टोसिडेज था, जिसकी वजह से क्या करता था, ब्लू कलर की कॉलोनी प्रोड्यूस करता था। कौन सा? Non recombinant bacteria, non transformant bacteria, normal bacteria वो ब्लू कलर की कॉलोनी प्रोड्यूस करता था। लेकिन उसके अंदर हमने क्या किया, एंजाइम सिंथेसिस का जीन हमने इंट्रोड्यूस कर दिया। उस जीन सिंथेसिस वाला एंजाइम था, उसकी वजह से क्या हुआ, इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो गया। किसका? बीटा गैलेक्टोसिडेज का इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो गया ये। ओके, अब वो बीटा गैलेक्टोसिडेज एंजाइम नहीं बना पाएगा तो क्या हो जाएगा कि वो ब्लू कलर की कॉलोनी जो बना रहा था, अब वो ब्लू कलर कॉलोनी नहीं बना पाएगा क्रोमोजेनिक सब्सटेंसेस के प्रेजेंस में। जब तो हम क्या होगा, देखते ही बता देंगे कि हमारा बैक्टीरिया कोई कलर की कॉलोनी नहीं बनाएगा, मतलब हमारा बैक्टीरिया व्हाइट कलर कॉलोनी बनाएगा, बट नॉन रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया जो ब्लू बनाता था अब वो नहीं है। तो क्लियर सी बात है, जिससे हम लोगों ने अभी तक केवल सारी चीजें रट कर रखी हुई हैं कि अगर हमारा बैक्टीरिया होगा तो क्या होगा, वो औरों से डिफरेंट कॉलोनी बनाएगा, रेड बनाएगा, अदर चीज बनाएगा या ब्लू बनाएगा या डिफरेंट बनाता है। तो इस वजह से हम लोग सोचते हैं कि रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया ब्लू कलर की बनाएगा, नॉन रिकॉम्बिनेंट वाइट बनाता है, बट ये गलत है। ये रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया कोई कलर कॉलोनी फॉर्मेशन नहीं करेगा, but non recombinant blue formation करता था। इन्होंने दिया हुआ है कि in presence of bacteria does not have any insert, जब बैक्टीरिया में कोई भी इंसर्ट नहीं है, मतलब नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है, तो क्या है, वो क्या करता था, वो ब्लू कलर की कॉलोनी फॉर्म करता था ये। ओके, बट उसके बाद इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो गया तो क्या हो जाएगा ये, अब बीटा गैलेक्टोसिडेज उसका लॉस हो जाएगा, तो कोई भी कॉलोनी कलर प्रोड्यूस नहीं करेगा। Means transformant bacteria colourless colony बनाएगा, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट या non recombinant bacteria blue colour colony बनाएगा। कोई इसमें यही क्वेश्चन यहाँ से आएगा, आपको कंफ्यूज करवाएगा। ओके, तो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का है vector for cloning gene in plant and animals. तो एनिमल्स और प्लांट में कौन सा वेक्टर हम लोग यूज करते हैं? नॉर्मली बैक्टीरिया में होता है कौन सा, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस। इसके पास क्या पाया जाता है, इसके पास टाई प्लाज्मिड पाया जाता है या टी डी एन ए पाया जाता है, टाई प्लाज्मिड पाई जाती है। तो ओके, ये टाई प्लाज्मिड, तो टाई प्लाज्मिड क्या करता है, ये एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस के पास होता है, ये नॉर्मल सेल को प्लांट में cancer सेल में तब्दील तब्दील कर देता है, चेंज कर देता है ये। ओके, तो जैसे कि अगर हम एनिमल्स की बात करें, एनिमल्स में क्या है, रेट्रोवायरस होता है जो कि cancer काज कर देता है। इसी तरीके से एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस के पास टी डी एन ए है जो कि क्या, क्या करता है, ये ट्यूमर प्रोड्यूस करता है ये प्लांट में, और प्लांट इसको क्या करता है, वो ट्यूमर सेल्स इस बैक्टीरिया को भोजन देना शुरू कर देता है ये। ओके, तो ये दिया कि T D N A transform normal cell into tumour cell and direct these tumour cell to produce the chemical required for pathogen. तब पैथोजन या बैक्टीरिया को जो केमिकल चाहिए वो ट्यूमर सेल उसको प्रोवाइड करना शुरू कर देता है। इसी तरीके से बता रहा है कि जो रेट्रोवायरस होता है ये नॉर्मल सेल को cancer सेल में फिर चेंज कर देती है उसमें रेट्रोवायरस एनिमल सेल के लिए बोल रहा है ये। और इसी की प्रॉपर्टी की वजह से हम लोग क्या यूज कर देते हैं, इसका डीएनए को ट्रांसफर करने में यूज कर लेते हैं। वही दिया कि ट्यूमर क्या होता है कि tumour including type plasmid of Agrobacterium tumefaciens के पास जो ये टाइप प्लाज्मिड है इसको क्या बोलते हैं, क्लोनिंग वेक्टर के रूप में इसको यूज किया जा सकता है ये। तो सीधा सा मोटा मोटा केवल कहने का मतलब केवल इतना सा है कि इसमें जो भी चीजें दी हुई हैं केवल इतनी सी इंपॉर्टेंट चीजें दी हैं कि प्लांट के लिए एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियंस यूज किया जाएगा, एनिमल्स के लिए रेट्रोवायरस यूज किया जाता है, बस केवल इतना सा इंपॉर्टेंट है। एनिमल्स के लिए रेट्रोवायरस, प्लांट के लिए एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियंस वेक्टर के लिए यूज किया जाए, केवल इतना सा ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, बाकी पूरी कहानी इसमें समझाया हुआ है। तो उसका competent host for transformation recombinant D N A को चेंज करने के लिए कॉम्पिटेंट होस्ट की बात कर रहा है। तो इसमें सबसे पहले क्या है कि कोई भी सेल जब डीएनए लेने से पहले की स्टेज बनाती है उसको क्या बोलते हैं, competent to take up D N A. Cell को कॉम्पिटेंट होना पड़ जाता है। तो सेल को कॉम्पिटेंट बनाने के लिए स्पेशल कंसंट्रेशन कौन सा, कैल्शियम का C A C L two special concentration में ट्रीट कर देंगे तो सेल क्या हो जाएगी, di divalent cation calcium plus plus के द्वारा ट्रीट करने पर वो लेने की तैयार हो जाती है, कॉम्पिटेंट हो जाती है। ओके, और उसके बाद नेक्स्ट पेज पर जो दिया हुआ है, नेक्स्ट पेज पर इंपॉर्टेंट दिया है कि एक हो गया कि सेल को कैल्शियम डाइवैलेंट केटायन से ट्रीट कर दिया जाए, दूसरा सेल को क्या किया जाए, उसको आइस पर रख दिया जाए, उसको आइस पर रख दें या हीट पर रख दें, उसको वो आइस कोल्ड शॉक दे दें, हीट शॉक दे दें, उसका फिर से उसको कोल्ड शॉक दे दिया जाए तो क्या हो जाता है, ये हमारा जो है लेने के लिए सेल तैयार हो जाएगी, बैक्टीरिया इनेबल हो जाएगा डीएनए को लेने के लिए। तो इंपॉर्टेंट है, दो चीजें हैं डीएनए को लेने के लिए, एक क्या करो कि इसको क्या किया जाए, डाइवैलेंट कैटायन कैल्शियम से ट्रीट कर दिया जाए तभी ले लेगी, या को, cold shock, heat shock, then cold shock, ये तीन कंडीशन उसकी हो जाती है। Cold shock, heat shock, then cold shock, ये प्रक्रिया इसकी तीन तरीके हैं लेने के लिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो इसमें दिया हुआ है कि नेक्स्ट इंपॉर्टेंट माइक्रो इंजेक्शन, ये क्या किया था कि माइक्रो इंजेक्शन आदमी में, ये मीन्स एनिमल्स में इंजेक्शन लगाया जाता है। तो माइक्रो इंजेक्शन किसके लिए हो जाएगा, मेथड फॉर की रिकॉम्बिनेंट में ये एनिमल सेल के लिए माइक्रो इंजेक्शन हो जाएगा। जबकि बायोलॉजी के जीन गन मेथड ये किसके लिए हो जाता है, ये ये प्लांट के लिए यूज हो जाता है। इसमें क्या करते हैं, कौन सा गोल्ड या टंगस्टन कोटेड डीएनए पार्टिकल ले लिया जाता है, ये प्लांट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। गोल्ड या टंगस्टन के कोटेड डीएनए को डायरेक्टली बम्बर्ड कर दिया जाता है जीन गन या बैलिस्टिक मेथड के द्वारा प्लांट के लिए। बट इन क्या दो दोनों के लिए बात कर रही है, प्लांट एनिमल दोनों के लिए डिजायर्ड पैथोजेन कौन सा, रेट्रोवायरस एनिमल्स के लिए, जबकि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस प्लांट के लिए यूज कर लिया जाता है। ये ये यहाँ से केवल इतना सा इंपॉर्टेंट इसमें हो जाता है। उसके बाद process of recombinant D N A technology का जो प्रोसेस है उसमें क्या है कि सबसे पहले हम डीएनए को आइसोलेट करेंगे। डीएनए को आइसोलेट करने के लिए केवल इसमें दिया हुआ है, इस पैराग्राफ में केवल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि नॉर्मल जो डीएनए होता है ये मैक्रोमोलेक्यूल से घिरा रहता है। तो किसी सेल के डीएनए निकालने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले उसके प्लांट है या अदर एनिमल के अलावा है तो उसको सेल वॉल को डाइजेस्ट करेंगे। एनिमल में सेल वॉल को डाइजेस्ट करने की आवश्यकता नहीं है। बैक्टीरिया है तो लाइसोजाइम्स डाइजेस्ट करेंगे, प्लांट है तो सेलुलेज से, बाकी फंगस है तो काइटिनेज से उसको डाइजेस्ट करवा देंगे। सेलुलोज को डाइजेस्ट, उसका सेल वॉल को डाइजेस्ट करवा दिया। अब उसके बाद अभी वो डीएनए क्या है, other macromolecules like R N A, protein, इन सबसे पॉलीसेकेराइड से घिरा हुआ लिपिड वगैरह से। तो इसको अचीव कैसे करेंगे, जैसे कि सेल वॉल से निकालना हो तो लाइसोजाइम, सेलुलेज, काइटिनेज, ये हो गया। अब क्या करेंगे, अगर हमारा जो है आरएनए है तो आरएनए से डाइजेस्ट करवा दिया, प्रोटीज प्रोटीज से, कार्बोहाइड्रेट एमाइलेज वगैरह से डाइजेस्ट करवा देंगे और लाइपेज से लिपिड डाइजेस्ट करवा देंगे। तो फाइनली क्या होगा, हमारे पास डीएनए जो होगा, डीएनए प्योर हमारा मिल जाएगा, प्योर फॉर्म डीएनए हमारा मिल जाएगा। तो उसमें क्या हो जाएगा, डीएनए मिलेगा तो उसको प्योर चिल्ड एथेनॉल में उसको डालना पड़ेगा उसको। ओके, अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट करने के बाद उसको चिल्ड एथेनॉल में उसको जब इंट्रोड्यूस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा डीएनए प्रेसिपिटेट हो जाता है। ये इसका ये इंपॉर्टेंट इसकी है। ओके, तो D N A purified by chilled ethanol में प्रेसिपिटेट हो जाएगा, इसका इंपॉर्टेंट यहाँ से हो जाता है। Next, cutting D N A at specific location, D N A को कट करना, कट किससे किया जाता है, RestrictionEndonucleas एंजाइम से उसको कट किया जाता है। उसका एग्रोज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, RestrictionEndonucleas से इसको क्या किया जाएगा, डीएनए को कट किया जाएगा। बट एग्रोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जो है ये क्या करती है, ये RestrictionEndonucleas के डाइजेशन को क्या करती है, रोक देती है। याद रखिए कि RestrictionEndonucleas के डाइजेशन को रोकने वाला एग्रोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस होती है। और डीएनए किधर मूव करता है, डीएनए निगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल होता है, ये मूव किधर करेगा, ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड, ये एनोड की ओर मूव करता चला जाता है ये। उसके बाद इसमें केवल इतना सा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट नेक्स्ट पेज पर है पीसीआर, बहुत इंपॉर्टेंट है। पीसीआर से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं कि पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के द्वारा डीएनए को एम्पलीफाई किया जाता है। तो सबसे पहले डीनेचुरेशन, एनलिंग, then extension, तीन प्रोसेस हो जाते हैं पीसीआर में। तो डीनेचुरेशन में डीएनए को लगभग बानवे टू छियानवे डिग्री सी पर इसको हीट किया जाता है, तो दोनों स्ट्रैंड इसकी सेपरेट हो जाती हैं। अब एनलिंग में क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट बनता है कि एनलिंग में प्राइमर हम लोग यूज करते हैं, प्राइमर को एनलिंग में यूज किया जाता है।
प्राइमर यूज हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट एनलिंग के बाद हमारा क्या बनेगा, एक्सटेंशन आता है। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है एक्सटेंशन। क्या एक्सटेंशन में क्या देता है कि एक्सटेंशन में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एंजाइम यूज किया जाता है वो कौन सा, टैग पॉलीमरेज। यही बनता है कि टैग पॉलीमरेज कब यूज करेंगे हम लोग, एक्सटेंशन के समय यूज करते हैं। प्राइमर कब यूज करेंगे, एनलिंग के समय यूज करेंगे। एक्सटेंशन के समय डीएनए पॉलीमरेज या टैग पॉलीमरेज या थर्मोस्टेबल डीएनए पॉलीमरेज इसी को बोला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। किससे निकाला जाता है, थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से ऑब्टेन किया जाता है। यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से ऑब्टेन किया जाएगा कौन सा, टैग पॉलीमरेज, और एक्सटेंशन के समय यूज किया जाता है। उसका तीस साइकिल चलती है, वो एक अरब टाइम या वन बिलियन टाइम एम्पलीफाइड हो जाता है। और टू पावर थर्टी करके आप मल्टीप्लाई कर दो, two power thirty times one billion time ये मल्टीप्लाइड या एम्पलीफाइड डीएनए हो जाता है ये। ओके, नेक्स्ट, तो इसमें क्वेश्चन मतलब प्राइमर के बारे में पूछता है। प्राइमर क्या होता है, ये chemically synthesized small chemically synthesized oligonucleotide that are complementary to region of D N A बोला जाता है इसको। प्राइमर, ये प्राइमर की डेफिनेशन यहाँ से बन सकती है, इंपॉर्टेंट बन जाएगी। ओके, बाकी और इसमें कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट पैराग्राफ की बात करते हैं तो नेक्स्ट पैराग्राफ में सिलेक्टेबल मार्कर के बारे में बताया हुआ है। सिलेक्टेबल मार्कर जो ऐसे चीजें जो हमें डिफ्रेंशिएट करे ट्रांसफॉर्मेंट नॉन ट्रांसफॉर्मेंट क्या कहलाता है, सिलेक्टेबल मार्कर हो जाएगा। Antibiotic resistant gene act as selectable marker हो जाती है। नेक्स्ट आता है ऑब्टेनिंग फॉरेन जीन प्रोडक्ट्स। तो किसी भी Biotechnology जेनेटिक का मेन एम क्या, अल्टीमेट एम क्या होता है, प्रोड्यूसेस अ डिजायर्ड प्रोटीन को प्रोड्यूस करना। किसी भी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का मेन एम यही होता है। तो इसमें केवल ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इंपॉर्टेंट क्या था, रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन। रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन क्या होता है, any protein encoding gene expressed in heterologous host, homologous नहीं है बल्कि हेटेरोलॉगस होस्ट में जो भी जीन इनकोडिंग प्रोटीन एक्सप्रेस करेंगे उसको क्या बोलेंगे, रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन बोल देंगे। उसका नेक्स्ट पेज पर, अब इस पेज पे कुछ भी नहीं इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पेज पर जो इंपॉर्टेंट आ जाता है, ये जो भी प्रोटीन ऑब्टेन होगी वो किस फेज में, एक्सपोनेंशियल या लॉग फेज में ऑब्टेन होती हैं। और किस में ऑब्टेन की जाती है, जो वेसल्स होती हैं जिसमें कि कल्चर कराया जाता है उस कल्चर मीडियम को क्या बोलते हैं, उसको बायोरिएक्टर्स बोला जाता है, जो कि सौ लार्ज वॉल्यूम सौ से एक हजार लीटर के आसपास इसका ये होता है। उसके बाद इसमें क्या होता है, टेम्परेचर, पीएच, साल्ट, विटामिन, सारी चीजें ऑप्टिमम ये डाली जाती है इसके बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए सारा सारी चीजें अवेलेबल की जाती हैं। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोरिएक्टर होता है वो कौन सा होता है, ये ये स्टायर्ड टाइप हो जाता है।
बायोरिएक्टर्स है। उसके बाद ये क्या है, ये स्पार्ज बायोरिएक्टर बोला जाता है। इसमें जिसमें क्या है, इसमें इसमें बबल्स पाए जा रहे हैं, ये ऑक्सीजन डिलीवर करते हैं। ये क्वेश्चन नीट में पूछ चुका है कि ये बबल डिलीवरी सिस्टम क्या होता है, ये ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी के लिए हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर जो इम्पोर्टेंट है उसमें केवल इतना सा है कि ये इंक्लूड सेपरेशन एंड प्योरिफिकेशन, सारा सारा वो प्रक्रिया जो सेपरेशन करे, प्योरिफिकेशन करे, कलेक्टिवली रिफर टू एज क्या बोलते हैं इसको, डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग बोलते हैं। ये क्वेश्चन आ चुका है। तो फॉरेन जीन प्रोडक्ट को सेपरेट करना, प्योरीफाई करना, मार्केट तक सारा कंप्लीट करना, उसको डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग बोला जाता है। और बाकी इस चैप्टर से कुछ भी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे मैंने उसको बता दिए, बाकी आपने पढ़े हुए हैं। तो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करते हैं, Biotechnology एंड इट्स एप्लीकेशन। तो हम लोग का नेक्स्ट चैप्टर है chapter number twelve, biotechnology and its application. ये हम लोग का नेक्स्ट ये चैप्टर होगा जो हम लोग डीपली डिस्कस करेंगे। कुछ भी खास इंपॉर्टेंट नहीं है जो इस पेज में है। नॉर्मली क्या है कि प्रोवाइडिंग मेन एम क्या होता है Biotechnology का, प्रोवाइड बेस्ट कैटालिस्ट करना, इंप्रूव्ड ऑर्गेनिज्म माइक्रोब प्योर एंजाइम के रूप में कैटालिस्ट को देना। अब ये कैटालिस्ट जिस मीडियम में काम करेगा उसके मीडियम देना, ओके। उसके बाद डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग के द्वारा जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट ऑब्टेन है उसको क्या करना, प्योरीफाई करना या ऑब्टेन कर लिया जाता है डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग के द्वारा। उसके बाद जो नेक्स्ट पैराग्राफ पर दिया हुआ है कि एग्रो जो एग्रीकल्चर होता है मेनली तीन तरीके से हो सकता है। तीन तरीके से एग्रीकल्चर किया जाता है। थ्री ऑप्शन है। सबसे पहला कि एग्रो केमिकल एग्रीकल्चर, जो हम लोग का ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर है कि हम लोग जो है क्या करते हैं कि केमिकल का छिड़काव करके अपना एग्रीकल्चर खेती बाड़ी करते हैं। उसका नेक्स्ट है एग्रीकल्चर कौन सा, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। पहला क्या agro chemical based agriculture, second organic agriculture, third कौन सा है genetic genetic engineered crop based agriculture, third type का ये एग्रीकल्चर है। तो ग्रीन रिवोल्यूशन क्या था कि ग्रीन रिवोल्यूशन के द्वारा तीन गुना फूड की सप्लाई की गई थी, मतलब तीन गुना ज्यादा उसका फूड प्रोडक्शन किया था किसने, ट्रिपलिंग कर दिया था। ग्रीन रिवोल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रीन रिवोल्यूशन कितने गुना किया था उसने, तीन गुना फूड प्रोडक्शन को इंक्रीज कर दिया था ये। लेकिन फिर भी ह्यूमन के लिए इनफ नहीं था। इसके लिए जो आई एग्रीकल्चर वो भी genetically engineer crop based agriculture आई, जिसके द्वारा फूड के प्रोडक्शन को इंक्रीज किया गया। नेक्स्ट पैराग्राफ में जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के बारे में। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म होती क्या है, ऐसे प्लांट, फंगस, एनिमल्स जिनके जीन को क्या किया जाए, मैनिपुलेट कर दिया जाए जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा, उसको जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बोला जाता है।
अब जेनेटिक जेनेटिकली मॉडिफिकेशन में क्या क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए ये इसमें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले चीज, crop more tolerant to abiotic stress, इसमें बायोटिक दे सकता है, crop more tolerant to abiotic stress like cold, drought, salt, heat, इन सब के प्रति मोर क्या होना चाहिए, मोर टॉलरेंट हो जाना चाहिए। Second, reduce reliance on the chemical pesticide, वो केमिकल पेस्टिसाइड पर डिपेंड ना रहे, मींस पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप का तैयार कर देना, ये सेकंड टाइम था। और थर्ड टाइम क्या है, help to reduce post harvested loss. ये पोस्ट हार्वेस्टेड लॉस मतलब कि फल पकने के बाद लॉस हो, जैसे कि टोमेटो अगर पक गया, पकने के बाद टोमेटो बहुत जल्दी सड़ना शुरू हो जाता है, तो टोमेटो को जेनेटिकली इंजीनियर टोमेटो बना दिया जाए कि पकने के बाद भी महीनों चले, खराब ना हो। मेन होता है कि पोस्ट हार्वेस्टेड लॉस कम से कम हो। फोर्थ पॉइंट क्या है कि efficiency of mineral and usage by plant को इंक्रीज कर देना, कम मिनरल्स में वो ज्यादा यूज कर सके, इससे क्या होगा कि सॉइल की फर्टिलिटी अर्ली लॉस होने से बच जाएगी, जल्दी लॉस नहीं होगी। एंड फिफ्थ पॉइंट क्या है, enhance nutritional quality, nutritional quality को फूड में बढ़ा देना। लाइक क्या गोल्डन राइस से कुछ नीट में आ चुका है कि गोल्डन राइस के पास क्या थी, ये विटामिन ए इनरिच थी, वो भी कौन सी, सरबती सोनारा, सरबती सोनारा ये विटामिन ए इनरिच राइस थी, इसका नाम क्या था, Sharbati Sonara, vitamin A golden rice था ये, जो विटामिन ए इनरिच राइस था ये। उसके बाद नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये क्या होता है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या कर रहा है कि has been used to tailor made plant to supply alternative resource to industries. उसके बाद इस स्पेस पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो बैसिलस थुरिंजिएंसिस क्रॉप के बारे में इंपॉर्टेंट बनता है। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का कि बीटी टॉक्सिन ये बैसिलस थुरिंजिएंसिस से ऑब्टेन होती है। अब बैसिलस थुरिंजिएंसिस के जीन्स को किसमें डाला गया, ये प्लांट में इंट्रोड्यूस कर दिया गया। प्लांट क्या करेगा, बीटी टॉक्सिन खुद से फॉर्मेशन शुरू कर देगा। जब इंसेक्ट इंसेक्ट उसको खाने आएगा तो क्या हो जाएगा, किल हो जाएगा। तो ये दिया है कि बीटी टॉक्सिन जीन को किसमें इंट्रोड्यूस कर दिया गया, ये बैक्टीरिया में इंट्रोड्यूस, बैक्टीरिया ये प्लांट में इंट्रोड्यूस कर दिया गया। अब उस प्लांट को इंसेक्टिसाइड की आवश्यकता नहीं पड़ रही है। इस तरह से कौन कौन से हो गए, B T corn, rice, tomato, potato, soybean, ये सारी चीजें क्या हो गई, क्रिएट हो गई है। उसका सब, सबसे जो इम्पोर्टेंट था वो बीटी कॉटन का था। तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस क्या था, provide protein that kill insect lepidopteran. इसमें क्या क्या था, लेपिडोप्टेरन कौन सा, टोबैको बर्डवर्म, आर्मीवर्म लेपिडोप्टेरन थे, सिविलोप्टेरन बीटल था, डिप्टेरा फ्लाई मॉस्किटो था, इन सबको किल करता था कौन, बीटी कॉटन। तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो क्रिस्टल प्रोटीन थी पार्टिकुलर फेज में ही ग्रोथ पर आती थी ये। ओके, तो ये इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन थी। ये पहले क्या थी, ये इनएक्टिव फॉर्म में होती है, ये इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन फॉर्म में, याद रखिए ये की किस फॉर्म में है, इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन फॉर्म में ये टॉक्सिन्स हो जाती है, इनएक्टिव टॉक्सिन होती है। जब ये इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन ये इंसेक्ट के अंदर जाएगा उसके एल्कलाइन पीएच पर, किस पर, ये मिडगट एपिथेलियम में एल्कलाइन पीएच पर ये सॉल्युबल क्रिस्टल हो जाएगा और क्या करेगा, एक्टिवेटेड टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाएगा और मिडगट एपिथेलियम से बाइंड करके वहां पर क्या कर देता है, ये पोर का क्रिएट कर देगा और ये इंसेक्ट किल हो जाएगा। याद रखिए मिडगट एपिथेलियम में एल्कलाइन पीएच पर ये एक्टिव हो जाता है, बाकी टाइम पे इनएक्टिव बना रहता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से हो जाता है जो क्वेश्चन यहाँ से बने गए। तो क्या होगा, क्रॉप पोर्स होगा, क्रिएट स्वेल एंड लिसिस हो जाएगी, फाइनली इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। ओके, अब आता है क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ से बन जाते हैं इसके कि बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो टॉक्सिन था, बीटी टॉक्सिन, ये क्या है, ये several crop plant such as cotton वगैरह में एक्सप्रेस होता था। उसका जीन कौन सा था, जीन कोडिंग जीन कौन सा था, ये बीटी टॉक्सिन कोडिंग जीन क्या था, small C R Y cry gene था जो कि बीटी टॉक्सिन को कोड करता था ये। ओके, तो इसमें क्या दिया है कि cry first A C second A B control cotton bollworm को, याद रखिए first A C second A B cotton bollworm को किल करेगी, जबकि कॉर्न बोरर किसको, first A B corn borer को किल करती थी। First A B corn borer के लिए first A C second A B, ये किसको, first A C second A B cotton bollworm को, जबकि first A B corn borer को किल करती थी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि क्वेश्चन यहाँ पर कंफ्यूज आपको करवा सकता है, आपको इसको रट डालने हैं इसको। जैसे कि आप लोग इस डायग्राम में देख सकते हो कि इसमें इंसेक्ट ने क्या किया कि ये कॉटन की बर्ड थी, एक कॉटन बर्ड को क्या किया इंसेक्ट ने इन्फेक्ट करके उसको बेकार कर दिया और ये लॉस हो गया, ग्रेट रिडक्शन लॉस हो जाती है। इसमें बर्ड में भी इन्फेक्ट किया, जबकि मेच्योर कॉटन बॉल है जिसमें कि इंसेक्ट ने कुछ भी नहीं किया, कोई इन्फेक्शन इंसेक्ट का नहीं हुआ है। अब पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट को ऑब्टेन करने की बात कर रहा है, पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट की बारी आती है। तो इसमें क्या दिया हुआ है कि पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट में मेनली निमेटोड, जो क्वेश्चन नीट में आता है कि निमेटोड पैरासाइट वाइल्ड वैरायटी किसको इंक्लूड करता था ह्यूमन के अलावा, ये निमेटोड मिलेडोगाइनी इंकोग्निटिया था। इंकोग्निटिया किसको किल करता था, टोबैको प्लांट के किस भाग को, रूट को। ये क्वेश्चन नीट में आ चुका है कि ये रूट को या स्टेम को किसको इन्फेक्ट करता था, ये मेनली रूट को इन्फेक्ट करता था। कौन, ये मिलेडोगानी इंकोग्निटिया, ये रूट को, टोबैको प्लांट के रूट को इन्फेक्ट करता था, ग्रेट रिडक्शन काज कर देता था। इसके लिए प्रिवेंशन के लिए क्या आया, इसलिए जो टेक्निक आई इस निमेटोड से प्रिवेंशन के लिए, ये टेक्निक आई आरएनए इंटरफेरेंस।
इससे जो टेक्निक है इसका क्या है, आरएनए इंटरफेरेंस बोला गया। ये क्या है, आरएनए इंटरफेरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। R N A interference take place all eukaryotic organism as method of cellular defence का एक मेथड था ये, सेलुलर डिफेंस का एक मेथड हो गया था ये। This method क्या करता था, involve silencing of specific mRNA को क्या करता, साइलेंट कर देता था। कैसे, उसको complementary double stranded R N A form कर देता था। तो क्या होगा, प्रोटीन सिंथेसिस स्टॉप हो जाएगी। ट्रांसलेशन जब स्टॉप हो जाएगा क्या हो जाएगा, इसको क्या बोलते हैं, ट्रांसलेशन जब स्टॉप होने को साइलेंसिंग बोला जाता है। एमआरएनए एमआरएनए का जब प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगी, ट्रांसलेशन नहीं होगा, तो इसको इस प्रक्रिया को साइलेंसिंग बोला जाता है। तो सोर्स ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए क्या था, ये सोर्स ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री इसका आरएनए ये could from infection by virus, या जिसके पास आरएनए जीनोम या मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट हो, ट्रांसपोजन, वहां से इसका सोर्स था कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए का ये। ओके, तो इसमें एग्रोबैक्टीरियम जो वेक्टर यूज किया वो nematode specific gene were introduce into the host plant. मैंने बताया कि प्लांट कोई भी होगा, अगर वेक्टर यूज किया जाएगा तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफिशिएंस यूज किया जाएगा, एनिमल होता तो रेट्रोवायरस यूज किया जाता। तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफिशिएंस होस्ट प्लांट में वेक्टर के रूप में इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। अब इसमें D N A that produce both sense, ये डीएनए सेंस और एंटीसेंस दोनों आरएनए प्रोड्यूस करता था, और दो आरएनए कॉम्प्लीमेंट्री होकर क्या हो जाएंगे, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना लेंगे, और साइलेंट स्पेसिफिक आरएनए साइलेंट हो जाएगा, आरएनए कुछ भी फॉर्म नहीं करेगा तो क्या होगा, प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगी और ये हमारा निमेटोड किल हो जाएगा। जैसा कि आप लोग डायग्राम में देख सकते हो कि इसमें, इस डायग्राम की बात कर रहा हूँ, इस डायग्राम में क्या है, ये निमेटोड पूरे के पूरे निमेटोड ने इंफेक्शन किया है टोबैको प्लांट, इसका इसका प्रोडक्शन रिड्यूस हो जाएगा। जबकि इसमें जो कि आरएनए इंटरफेरेंस है प्रोटेक्टेड टोबैको प्लांट था, इसके रूट में कोई भी निमेटोड इंफेक्शन नहीं किया है, ये नॉर्मल हो जाता है। बट ये क्या है, टोबैको, ये मिलेटोगाइनिन इनकोग्निटा का रूट का इंफेक्टेड प्लांट ये है। उसके बाद नेक्स्ट आता है इंपॉर्टेंट पॉइंट कि biotechnological application in the medicine में क्या एप्लीकेशन दिया हुआ है। मेडिसिन में एप्लीकेशन रूप में कि टोटल अब तक टोटल थर्टी रिकॉम्बिनेंट मेडिसिन बनाई जा चुकी हैं, उसमें पूरे विश्व में तीस रिकॉम्बिनेंट मेडिसिन है, जबकि इंडिया में उसमें टोटल इंडिया में बारह मार्केटिंग की जा रही हैं ये। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन के बारे में। तो इसमें इस पेज पर कुछ भी खास इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट पेज पर जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन से क्वेश्चन बनता है, ये बनता है कि सबसे जो कंपनी थी वो कौन सी कंपनी थी, उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में अमेरिकन कंपनी, ये क्या थी, इली लिली कंपनी थी। ये क्या बनाई, इसने दो डीएनए सीक्वेंस मीन्स अल्फा चेन और बीटा चेन दो को दोनों को अलग अलग फॉर्मेशन किया, क्योंकि मेन दिक्कत ये थी कि जैसे कि अगर हम बात करें इसमें तो ये अल्फा चेन ये बीटा चेन, ओके, इसमें ये सी पेप्टाइड हो जाती है आपस में, किस होता है सी पेप्टाइड से जुड़े रहते हैं और डाइसल्फाइड ब्रिज से आपस में अल्फा बीटा चेन जुड़े रहते हैं। अब इसमें मेन समस्या थी कि ये जब सी पेप्टाइड पाया जाएगा तो ये इनएक्टिव इंसुलिन होता है। मेन समस्या थी इस सी पेप्टाइड को हटाना, तो इसके हटाने की सबसे बेस्ट प्रक्रिया यही समझ में आई कि अल्फा और बीटा चेन को अलग अलग जोड़ा गया, बनाया, फॉर्मेशन किया गया ई कोलाई बैक्टीरिया से और क्या डाइसल्फाइड ब्रिज से जोड़ दिया गया। तो इसमें इन्होंने इली लिली कंपनी जो अमेरिकन कंपनी थी इसने क्या किया कि अल्फा और बीटा चेन को सेपरेट फॉर्मेशन किया, अल्फा सेपरेट फॉर्मेशन करने के बाद उसको क्या किया डाइसल्फाइड बॉन्ड से इंट्रोड्यूस या जोड़ दिया गया, अल्फा बीटा चेन को दोनों को सेपरेट प्रोड्यूस किया, उसके बाद इनको क्या किया डाइसल्फाइड ब्रिज से जोड़ दिया और क्या हुआ इंसुलिन हमारा फॉर्मेशन हो गया। ये मेन समस्या थी इंसुलिन के लिए। बाकी इंसुलिन से और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं, केवल ये पूछा जाएगा एली कंपनी उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में ई कोलाई बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया इसमें इंपॉर्टेंट है तो कौन सा है, ई कोलाई बैक्टीरिया यूज किया था इन्होंने। नेक्स्ट हम लोग का टॉपिक है Genetherapy. Genetherapy में क्या किया जाता है कि अगर किसी भी बच्चे के किसी भी को जेनेटिक डिजीज है तो उसको कोशिश की जाती है डिफेक्टिव जीन को करेक्ट करने की, उसको चाइल्ड एम्ब्रियोनिक पीरियड में डायग्नोज किया जाता है। डायग्नोज करने के बाद उसको क्या किया जाता है, उसको करेक्ट करने की कोशिश की जाती है डिफेक्टेड जीन को, किसके द्वारा, जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा correction of the defected gene involve delivery of the normal gene into individual embryo में इंट्रोड्यूस किया जाता है ये नॉर्मल जीन को, को जिससे क्या होगा कि नॉन फंक्शनल जीन को कंपनसेट कर सके। ये Genetherapy का मेन टारगेट होता है। ओके, ये की अटेम्प्ट कब किया गया था? अटेम्प्ट किया गया था उन्नीस सौ नब्बे में। फोर ईयर ओल्ड गर्ल थी, उसको क्या दिक्कत थी, उसको एडेनोसिन डीएमिनेज डिफिशियंसी थी। इससे क्या होता कि उसका ये एडेनोसिन डीएमिनेज जो एंजाइम होता है इम्यून सिस्टम के वर्कअप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसको एंजाइम डिफिशियंसी थी। तो उसको क्या हम लोग क्योर में क्या किया जाता था, उसको या तो ऐसे पेशेंट को जिसको एडेनोसिन डीएमिनेज डिफिशियंसी हो उसको बोन मैरो ट्रांसप्लांट कर दिया जाए, इसको बोन मैरो ट्रांसप्लांट किया जा सकता है, या क्या किया जाए इसको enzyme replacement therapy means adenosine deaminase deaminase जो एंजाइम है वही इसको कंटिन्यूअस उसको दिया जाए जिससे इम्यून सिस्टम उसका बना रहे, मेंटेन रहे। या पहला स्टेप जेनेटिक इंजीनियरिंग का जो पहला स्टेप आया वह क्या था कि उसको जीन थेरेपी के द्वारा पहला स्टेप था कि उसको जेनेटिक इंजीनियर लिम्फोसाइट उसको ब्लड में इंट्रोड्यूस किया गया। इसे क्या जा, किया जाता था कि पेशेंट का ब्लड लिम्फोसाइट लेकर के उसमें कौन सा वेक्टर, मैंने बताया कि एनिमल होगा तो रेट्रोवायरस वेक्टर यूज किया जाएगा।
इसमें क्या किया गया, इसमें रेट्रोवायरस वेक्टर यूज किया गया, सी डी एन ए बनाया गया रेट्रोवायरल वेक्टर यूज करके, उसको किसमें जेनेटिक इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट इंट्रोड्यूस किया गया, उसमें एडेनोसिन डीएमिनेज प्रोड्यूसिंग जीन को इंट्रोड्यूस किया गया। इससे क्या हुआ कि वो लिम्फोसाइट जो था वो एडेनोसिन डीएमिनेज एंजाइम खुद ही प्रोड्यूस करने लगा, बट लिम्फोसाइट की एज ज्यादा नहीं होती है। तो पीरियोडिकली हमेशा जेनेटिक इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट इंट्रोड्यूस करने की आवश्यकता कंटिन्यू पड़ती रहती थी। बट अगर उसको ऐसे पेशेंट को एडेनोसिन डीएमिनेज डिफिशिएंट एंजाइम वाले पेशेंट को एम्ब्रियोनिक पीरियड में ही इसको क्या किया जाए, डिटेक्ट कर लिया जाए और इस समय उसको adenosine deaminase enzyme producing gene को उसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया जाए मैरो सेल से निकाल करके, तो क्या हो जाएगा, परमानेंट क्योर हो सकता है। ये माइक्रो डायग्नोसिस के लिए, तो माइक्रो डायग्नोसिस से रिलेटेड समथिंग केवल इतना सी इंपॉर्टेंट है, पी सी आर और एलाइजा का यूज किया जाता है। इसमें इतनी सी केवल कहानी इतनी सी है कि जब वो हमारे अंदर सिम्टम में डिजीज नहीं होती है, बट जैसे एच I V AIDS या फिर अदर वायरल से इन्फेक्टेड है, हमारे अंदर वायरल लोड कम है, हमें सिम्टम आने में कई सालों लग जाते हैं। उसी समय अगर हम क्या करें अपने जीन को एम्पलीफाई करवा लें, एम्पलीफाई हमारे जीन को एम्पलीफाई करके उस वक्त इसको अर्ली स्टेज में ही डिटेक्ट कर लिया जा सकता है, क्योंकि डिजीज होने पर ये इतना ज़्यादा कंसंट्रेशन डिजीज पैथोजन का हो चुका था कि क्योर करना पॉसिबल नहीं है। तो अगर अर्ली स्टेज पर ही इसको डिटेक्ट कर लिया जाए पी सी आर वगैरह के द्वारा, तो इजीली ट्रीटेबल किया जा सकता है ये। तो इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन दो से तीन बार आ चुका है कि सिंगल स्ट्रैंडेड डी एन ए या R N A tag with radioactive molecule को प्रोब बोला जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि प्रोब क्या होता है, ये single stranded D N A R N A tag with radioactive molecule को प्रोब बोल दिया जाता है। लाइक इसके अलावा cancer पेशेंट में भी इसका यूज किया जाता है, क्यों? कि cancer पेशेंट को जब हाइब्रिडाइज किया जाता है इससे रेडियोएक्टिव टैग से या प्रोब से, जब भी इसको हाइब्रिडाइज किया जाएगा तो कॉम्प्लीमेंट्री नहीं बनाता है। क्यों? क्योंकि cancer सेल में क्या होता है कि इसमें म्यूटेटेड जीन होती है, तो म्यूटेटेड जीन क्या होता है कि इसका ऑटोरेडियोग्राफी में हाइब्रिडाइज उसका कॉम्प्लीमेंट्री नहीं फॉर्मेशन होगा। तो do not have दिया, do not have complementary with mutated gene के साथ ये प्रोब क्या करता है, ये कॉम्प्लीमेंट्री जीन नहीं बनाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री नहीं फॉर्मेशन करता है। अब आता है ट्रांसजेनिक एनिमल्स के बारे में, जो इंपॉर्टेंट है कि ट्रांसजेनिक एनिमल्स मतलब कि ऐसे एनिमल्स जिनके जीन को डी एन ए को मैनिपुलेट कर दिया जाए, फॉरेन जीन उसमें इंट्रोड्यूस करते हैं, ऐसे जीन को एनिमल्स को ट्रांसजेनिक एनिमल्स बोला जाता है। ये इंपॉर्टेंट ट्रांसजेनिक एनिमल्स का यूज के बारे में देता है ये। Okay, transgenic animals rabbit, pig, sheep, cow, fish वगैरह सारी चीजें, बट इसमें सबसे पचानवे परसेंट कौन से होते हैं, ये पचानवे परसेंट ट्रांसजेनिक माइस यूज किए जाते हैं। नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट के द्वारा क्या क्या स्टडी करने के लिए बनाए जाते हैं, नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट इनको स्टडी की जाती है। उसके अलावा स्टडी ऑफ डिजीज के लिए, डिजीज के लिए ढेर सारे ट्रांसजेनिक मॉडल बनाए जा चुके हैं ये।
ओके, तो नेक्स्ट इसमें ट्रांसजेनिक मॉडल ह्यूमन के ढेर सारे डिजीज के लिए बनाए गए हैं। लाइक कौन कौन से model? Cystic fibrosis, rheumatoid arthritis and Alzheimer disease का ये ट्रांसजेनिक मॉडल इसके बनाए जा चुके हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग का है बायोलॉजिकल प्रोडक्ट के रूप में। तो बायोलॉजिकल प्रोडक्ट के रूप में ट्रांसजेनिक एनिमल्स जो प्रोटीन प्रोड्यूस करते हैं बायोलॉजिकल प्रोडक्ट, उनमें कौन सा है? उसमें human protein alpha one anti trypsin enzyme ये प्रोड्यूस करते हैं। तो ये किसके लिए ट्रीटमेंट के लिए? एम्फाइसेमा के लिए, फेनिल कीटोन्यूरिया के लिए, सिस्टिक फाइब्रोसिस के लिए, इन सब के ट्रीटमेंट के लिए यूज की जाती है। अदर की बात करते हैं तो अदर में क्या दिया हुआ है कि उन्नीस सौ सत्तानवे में फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ, ये बुफेलो करके क्वेश्चन दिया हुआ है, फर्स्ट ट्रांसजेनिक बुफेलो नहीं, फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ रोजी, ये क्या प्रोड्यूस करती थी? Human protein rich milk two point four gram per litre ये प्रोड्यूस करती थी। ये मिल्क क्या कंटेंट करता था? ये ह्यूमन अल्फा लैक्टोअल्ब्यूमिन कंटेंट करता था, जो न्यूट्रिशनली मोर बैलेंस था। किसके लिए? ह्यूमन बेबी के लिए। नेचुरल काउ मिल्क के मुकाबले ज्यादा ये बेस्ट था। उसका नेक्स्ट पॉइंट हम लोग कौन सा आता है? नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है वैक्सीन सेफ्टी के लिए। तो वैक्सीन सेफ्टी ट्रांसजेनिक माइस, कोई भी वैक्सीन अगर हम लोग बनाते हैं तो क्या होता है, सबसे पहले उसको सेफ्टी के लिए माइस पर टेस्ट किया जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है, उस पर माइस के बाद मंकी पर टेस्टिंग की जाती है उसकी, लाइक पोलियो वैक्सीन हो जाता है, सबसे पहले माइस पर हो जाएगी, उसके बाद मंकी वगैरह पर टेस्टिंग की जाती है, उसके बाद ह्यूमन पर टेस्टिंग की जाती है। उसका नेक्स्ट पॉइंट हम लोग का जाता है chemical safety testing. Chemical safety testing के लिए क्या है कि जो ट्रांसजेनिक एनिमल्स होते हैं ये ऐसे जीन कैरी करते हैं जो उन ट्रांसजेनिक एनिमल को मोस्ट सेंसिटिव बना देते हैं, टॉक्सिक सब्सटेंस के प्रति मोस्ट सेंसिटिव बना देंगे, नॉन ट्रांसजेनिक एनिमल के मुकाबले ज्यादा सेंसिटिव हो जाएंगे। तो कोई टॉक्सिक सब्सटेंस पर क्या होता है, जल्दी इफेक्ट उसका स्टडी किया जा सकता है ये लेस टाइम में। अब नेक्स्ट आ जाता है इथिकल इश्यूज। इथिकल इश्यूज का क्या है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी जितने भी ये ट्रांसजेनिक एनिमल्स वगैरह होते हैं इन पर अपना देख रेख करते रहते हैं कि ये कोई इन एनिमल्स के साथ दुर्व्यवहार तो नहीं किया जा रहा है, उनको अच्छे टाइम पर उनका क्या ध्यान रखा जाए, पूरा सारा चीजें जितने भी एक्सपेरिमेंट होते हैं एनिमल एक्सपेरिमेंट सब पर कंट्रोल कौन करता है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। ये इंपॉर्टेंट है, ये जेनेटिक मॉडिफाइड रिसर्च वगैरह को वैलिडिटी इसको प्रोवाइड करती है। ये जेनेटिकली मॉडिफाइड पब्लिक सर्विस वगैरह के लिए सेफ्टी ही नहीं, इस पर ये पूरा मेंटेन करके रखती है। नेक्स्ट पेज पर ये इंपॉर्टेंट है राइस के बारे में। यहाँ से क्या दिया है कि राइस का इंडिया में कितनी वैरायटी है, इंडिया में दो लाख वैरायटी राइस की अकेले पाई जाती है। उसमें बासमती की कितनी, सत्ताईस डॉक्यूमेंटेड वैरायटी बासमती राइस की इंडिया में डिफरेंट फ्लेवर और टेक्सचर के आधार पर वो ग्रो करती है, डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर होता है एरोमा फ्लेवर के आधार पर। तो कह रहा है कि उन्नीस सौ सत्तानवे में अमेरिकन कंपनी जो थी उसने बासमती राइस का ये यूएस यूएस पेटेंट का ट्रेडमार्क ले लिया था। और उसके बाद क्या हो कि ये इंडियन फार्मर्स उसको ना बेच सकते थे ना कुछ कर सकते थे। तो फाइनली इंडिया ने इस पर ऑब्जेक्शन किया और केस लड़ा वहां पर। उससे क्या हुआ कि फाइनली इन्होंने केस जीता और ट्रेडमार्क अपना इंडिया ने वापस लिया कि हमारा राइस हम ही उसको नहीं बेच सकते हैं, ये ट्रेडमार्क ले लिया था। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इसी से रिलेटेड है, इन्हीं सब चीजों से, ये क्या बायोपिरेसी, बायोपिरेसी एक टर्म है कि बायो रिसर्च का मल्टीनेशनल कंपनियां जो होती हैं वो यूज करती हैं और वहां के लोगों को बिना पेमेंट किए हुए इस टर्म को क्या बोलते हैं, बायोपिरेसी बोला जाता है। ओके, मल्टीनेशनल कंपनी के द्वारा बिना ऑथराइज कंट्री के या बिना पीपल्स को, कंसर्न पीपल को बिना पैसा कंपनसेटरी पेमेंट के हुए यूज करते इस टर्म को बायोपिरेसी बोला जाता है। जैसे कि बासमती राइस को यूएस कंपनी ने पेटेंट करवाया था, उसी के आधार पर इसको बायोपिरेसी का उसने उल्लंघन किया था, बायोपिरेसी को ही, इसी वर्ड को बायोपिरेसी बोला जाता है। बाकी उस इस पेज से कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये हम लोगों का chapter biotechnology and its principal process यहीं पर फिनिश होता है। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर मिलेंगे इकोलॉजी। Thank you.